Hello friends, techie Nurul YouTube channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, आज हम Xiaomi का नया स्मार्ट वॉच redmi Watch के बारे में बात करेंगे। एक्चुअली ये redmi smart watch जो है Xiaomi का बजट स्मार्ट वॉच है। इसका रेट आकर तीन हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये है। तो आज की इस वीडियो में हम फर्स्ट इस वॉच का Unboxing और Setup देख लेते हैं और बाद में इस वॉच के फीचर्स के बारे में बात करते हैं और इस वॉच का परफॉर्मेंस कैसा है बात करते हैं और फाइनली three thousand nine hundred ninety nine rupees में इस वॉच को खरीद सकते हैं या नहीं बात करते हैं। फर्स्ट इसका Unboxing और Setup को देख लेते हैं। तो redmi Watch इसी तरह का बॉक्स में आता है। बॉक्स दिखने में काफ़ी प्रीमियम है। तो बॉक्स के ऊपर देखोगे तो redmi Watch का पिक्चर देखने के लिए मिलता है। यहाँ पर Redmi ब्रांडिंग देखने के लिए मिलता है। और बॉक्स के पीछे के साइड देखेंगे तो यहाँ पर इसका एम आर पी आके फाइव ट्रिपल नाइन करके लिखा हुआ है। तो एम आई डॉट कॉम और फ्लिपकार्ट पर ये थ्री ट्रिपल नाइन पे मिल जाता है। अब इस बॉक्स को ओपन करके बॉक्स के अंदर कंटेंट्स क्या क्या आते हैं देखते हैं। तो बॉक्स के अंदर फर्स्ट वॉच देखने के लिए मिलता है, इसको बाहर निकालते हैं और बाद में चार्जिंग डॉक देखने के लिए मिलता है। तो इसको इस्तेमाल करके वॉच को चार्ज करना होता है। तो फाइनली यूजर मैनुअल देखने के लिए मिलता है। तो वॉच को कैसे Setup करना है, कैसे इस्तेमाल करना है, वो पूरा इन्फॉर्मेशन यहाँ पर देखने के लिए मिलता है। फर्स्ट इस प्लास्टिक रैप को निकालते हैं। अब हम इस वॉच को Setup करते हैं। तो लेट्स पावर ऑन। तो इस वॉच को Setup करने के लिए Xiaomi Wear app का इस्तेमाल करना होता है। मैं ऑलरेडी डाउनलोड कर लिया। तो नेक्स्ट, तो pair with the watch. So let's open Xiaomi Wear, agree, start, select country और रीजन इंडिया, नेक्स्ट। तो लेट्स गो टू प्रोफाइल। तो नया वॉच को Setup करने के लिए ऐड डिवाइस ऑप्शन को सेलेक्ट करना होगा। तो let's select add device, let's select Redmi watch, allow, agree. तो connecting, allow access to your contacts and call history, pair, pair with this device, agree, pairing done. तो let's select watches, next, next, okay. तो यहाँ पर पेयरिंग कंप्लीट हो गया। तो इस वॉच का Unboxing और Setup वीडियो शूट करके एक महीने से भी ज़्यादा हो गया। तो इस वॉच को मैं मोर देन वन मंथ से इस्तेमाल कर रहा हूँ। अब हम इस वॉच का बिल्ड क्वालिटी, Physical Overview और इस वॉच में के फीचर्स के बारे में बात करते हैं। तो redmi Watch दिखने में ऐसा रहता है। इसका वेट आके 35 ग्राम स्ट्रैप से मिला के और विदाउट स्ट्रैप आकर 21 ग्राम से और लाइट वेट है करके कह सकते हैं। और इसके बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात करेंगे तो ये वॉच कंप्लीट प्लास्टिक केसिंग के साथ आता है। यहाँ पर आप ऑब्जर्व कर सकते हैं। इस प्लास्टिक का क्वालिटी अच्छा है करके कह सकते हैं। और स्ट्रैप भी टीपी मटेरियल से बनाया गया है, तो स्ट्रैप का बिल्ड क्वालिटी भी अच्छा है करके कह सकते हैं। ओवरऑल वॉच और स्ट्रैप का बिल्ड क्वालिटी अच्छा है करके कह सकते हैं। अब हम इसका Physical Overview के बारे में बात करते हैं। ये वॉच 1.4 इंच कलर TFT LCD display के साथ आता है और ये 2.5D कर्व्ड ग्लास के साथ आता है। यहाँ पर आप ऑब्जर्व कर सकते हैं। और इस डिस्प्ले का रेजोल्यूशन आके 320 बाई 320 पिक्सल से और इसका मैक्सिमम ब्राइटनेस आके 350 निट्स। इस वॉच का डिस्प्ले क्वालिटी अच्छा है करके कह सकते हैं और ब्राइट भी है। इंडोर कंडीशंस में इस डिस्प्ले का विजिबिलिटी काफी अच्छा है और आउटडोर में भी, मतलब डायरेक्ट सनलाइट में भी इस डिस्प्ले का विजिबिलिटी अच्छा है करके कह सकते हैं। यहाँ पर आप ऑब्जर्व कर सकते हैं। ओवरऑल इस वॉच का डिस्प्ले अच्छा है करके कह सकते हैं। तो right side multi function button एक देखने के लिए मिलता है।
वॉच के पीछे के साइड देखेंगे तो यहाँ पर रेडमी ब्रांडिंग देखने के लिए मिलता है और यहाँ पर सेंसर्स देखने के लिए मिलते हैं और यहाँ पर चार्जिंग पिन्स देखने के लिए मिलते हैं। ओवरऑल इस वॉच का बिल्ड क्वालिटी अच्छा है और डिस्प्ले भी अच्छा है करके कह सकते हैं। अब हम इस वॉच में के ऑप्शंस के बारे में बात करते हैं। तो वॉच का होम स्क्रीन इसी तरह से दिखता है। ये डिफॉल्ट वॉच फेस नहीं होता, मैं वॉच फेस को चेंज कर दिया। ये वॉच जो है टच स्क्रीन के साथ आता है। तो इस वॉच को इस्तेमाल करके डायरेक्ट वॉच फेस को चेंज कर सकते हैं। वॉच फेस को चेंज करने के लिए स्क्रीन के ऊपर प्रेस करके होल्ड करना होगा। होल्ड करने पर इसी तरह के एरोस आएंगे। तो इस एरोस पर सेलेक्ट करने पर डिफरेंट डिफरेंट वॉच फेसेस देखने के लिए मिलते हैं। बट डिफॉल्ट इस वॉच में पूरे फाइव वॉच फेसेस स्टोर होकर रहते हैं। तो उनमें से जो वॉच फेस चाहिए उस वॉच फेस को यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। और ऊपर से नीचे के साइड स्वाइप करने पर नोटिफिकेशन देखने के लिए मिलते हैं। और राइट साइड से लेफ्ट साइड को स्वाइप करने पर हार्ट रेट इंफॉर्मेशन देखने के लिए मिलता है। इस ऑप्शन को इस्तेमाल करके हार्ट रेट को जान सकते हैं। और दूसरा ऑप्शन आता है स्लीप इंफॉर्मेशन। ये आज का स्लीप इंफॉर्मेशन यहाँ पर देखने के लिए मिलता है। और अगला ऑप्शन आता है वेदर इन्फॉर्मेशन। और अगला ऑप्शन आता है टुडेस नंबर ऑफ स्टेप्स और कितने कैलोरीज बर्न हुए, स्टैंडिंग्स कितने हैं, वो पूरा इन्फॉर्मेशन यहाँ पर देखने के लिए मिलता है। और अगला ऑप्शन आता है म्यूजिक कंट्रोल। इस वॉच को इस्तेमाल करके अपने फोन में प्ले होने वाले म्यूजिक को कंट्रोल कर सकते हैं। तो ये पूरे ऑप्शन राइट और लेफ्ट स्वाइप करने पर देखने के लिए मिलते हैं। और नीचे से ऊपर के साइड स्वाइप करने पर यहाँ पर डिफरेंट ऑप्शन देखने के लिए मिलते हैं। पहला ऑप्शन आता है फ्लैश लाइट। इस ऑप्शन सेलेक्ट करने पर फ्लैश लाइट ऑन हो जाता है। फ्लैश लाइट मतलब स्क्रीन का डिस्प्ले जो है व्हाइट कलर में चेंज हो जाता है, मतलब एक छोटा सा फ्लैश लाइट के जैसा काम करता है। फिर से ऑफ करने के लिए फिर से टच करना होगा, ऑफ हो जाएगा। और अगला ऑप्शन आता है राइज टू वेक। तो डिफॉल्ट सेलेक्ट होकर रहता है। तो ये फंक्शनलिटी क्या है, जब भी हम हाथ को ऊपर उठाते हैं इसका डिस्प्ले ऑटोमेटिकली ऑन हो जाता है। और नेक्स्ट ऑप्शन आता है लॉक ऑप्शन। इस ऑप्शन को सेलेक्ट करने पर स्क्रीन लॉक हो जाता है। फिर से अनलॉक करने के लिए मल्टी फंक्शन बटन को लॉन्ग प्रेस करना होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लॉन्ग प्रेस करने पर यह अनलॉक हो जाएगा। और अगला ऑप्शन आता है D N D mode. By default off में रहता है, इसको सेलेक्ट करने पर D N D mode on हो जाता है। फिर से ऑफ करने के लिए फिर से डी सेलेक्ट करना होगा। और अगला ऑप्शन आता है wake for five minutes. By default off में रहता है, इसको ऑन करने पर क्या होगा, इसका डिस्प्ले पाँच मिनट तक ऑन में रहेगा। और अगला ऑप्शन आता है सेटिंग्स। सेटिंग्स में अगेन पहला ऑप्शन आता है वॉच फेसेस। इस ऑप्शन को इस्तेमाल करके वॉच फेसेस की चेंज कर सकते हैं। अगला ऑप्शन आता है ब्राइटनेस। पहला ऑप्शन आता है auto adjust. By default disable होकर रहता है। इस ऑप्शन के एनेबल करने पर स्क्रीन का ब्राइटनेस जो ऑटोमेटिकली लाइटिंग कंडीशंस के हिसाब से एडजस्ट हो जाएगा। और एल्स मैनुअल से भी इसका ब्राइटनेस को सेट कर सकते हैं। तो मैनुअल से सेट करने के लिए ब्राइटनेस ऑप्शन सेलेक्ट करना होगा। मैक्सिमम ब्राइटनेस आके सिक्स है, तो वन टू सिक्स जो भी लेवल चाहिए उस लेवल को सेट कर सकते हैं। और अगला ऑप्शन आता है डी एन डी मोड। इस ऑप्शन को सेलेक्ट करते हैं। यहाँ पर by default D N D mode जो है ऑफ में रहता है। डी एन डी मोड को ऑन करना हो तो सिंपली एनेबल करना होगा। अगेन यहाँ पर हम ड्यूरेशन को स्पेसिफाई कर सकते हैं। और अगला ऑप्शन आता है स्मार्ट डी एन डी। इसको एनेबल करने पर जब भी हम सोते रहते हैं उस वक्त तो नोटिफिकेशन कुछ भी नहीं आएंगे। तो अगला ऑप्शन आता है राइज टू वेक। इस ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं तो बाय डिफॉल्ट ऑन होकर रहता है। और यहाँ पर भी स्टार्ट टाइम और एंड टाइम को मेंशन कर सकते हैं। और सेंसिटिविटी ऑप्शन भी देखने के लिए मिलता है। यहाँ पर दो वैल्यूज देखने के लिए मिलते हैं, डिफॉल्ट और हाई। तो जो सेंसिटिविटी चाहिए उस सेंसिटिविटी को यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं। और अगला ऑप्शन आता है हार्ट रेट। तो ये वॉच जो है कंटिन्यूस हार्ट रेट मॉनिटरिंग को सपोर्ट करता है। हार्ट रेट मॉनिटरिंग को एनेबल करना चाह रहे थे इस ऑप्शन को सेलेक्ट करना होगा। बाय डिफॉल्ट ऑफ में रहता है, इसको एनेबल कर सकते हैं।
और मॉनिटरिंग फ्रीक्वेंसी को सेट कर सकते हैं। बाय डिफॉल्ट थर्टी मिनट्स रहता है, इसको सेलेक्ट करने पर thirty minutes, ten minutes, five minutes और वन मिनट है। जो भी फ्रीक्वेंसी चाहिए वो फ्रीक्वेंसी को यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। फिलहाल इसको ऑफ कर दे रहा हूँ। लेकिन अगला ऑप्शन आता है heart rate alert, by default off में रहता है, इसको चाहे तो ऑन कर सकते हैं। और अगला ऑप्शन आता है idle alert, by default off में रहता है, इसको ऑन कर सकते हैं। तो यहाँ पर भी इसका स्टार्ट टाइम और एंड टाइम स्पेसिफाई कर सकते हैं। अगला ऑप्शन आता है ऑटो लॉक, तो इस ऑप्शन सेलेक्ट करते हैं। यहाँ पर ऑटो लॉक ऑप्शन जो है बाय डिफॉल्ट ट्वेंटी सेकंड्स है, अगर चाहे तो फिफ्टीन सेकंड्स भी सेलेक्ट कर सकते हैं। और cover to sleep by default on में है, तो मतलब ये है कि जब भी हम वॉच को हाथ से कवर करते हैं इसका डिस्प्ले ऑफ हो जाता है, तो अगर चाहे तो इसको ऑफ कर सकते हैं। और अगला ऑप्शन आता है वाइब्रेशन, यहाँ पर वाइब्रेशन को सेट कर सकते हैं डिफॉल्ट और हाई। अगला ऑप्शन आता है पासवर्ड, तो यहाँ से पासवर्ड को सेट कर सकते हैं। और सिस्टम सेटिंग्स ऑप्शन देखने के लिए मिलता है, यहाँ पर reboot, power off and reset option देखने के लिए मिलते हैं। और अगला ऑप्शन आता है ब्लूटूथ, तो रीसेट ब्लूटूथ और नोटिफिकेशन, इसको सेलेक्ट कर लेते हैं। Disconnection reminder on and off, मतलब इसको ऑन करने पर क्या होगा, जब भी ब्लूटूथ डिस्कनेक्ट होता है वॉच पर एक रिमाइंडर आ जाएगा। तो ये पूरे ऑप्शन सेटिंग्स में देखने के लिए मिलते हैं। मल्टी फंक्शन बटन प्रेस करने पर और एक मेनू आएगा, यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शंस देखने के लिए मिलते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल इस मेन्यू का डिजाइन आपको कैसा लगा नीचे कमेंट सेक्शन में बता देना। फर्स्ट ऑप्शन आता है वर्कआउट, तो यहाँ पर डिफरेंट वर्कआउट देखने के लिए मिलते हैं। ये वॉच पूरे इलेवन स्पोर्ट्स मोड्स को सपोर्ट करता है। और अगला ऑप्शन आता है एक्टिविटी, रिसेंटली जो भी एक्टिविटी करे उस एक्टिविटी का इन्फॉर्मेशन पूरा यहाँ पर देखने के लिए मिलता है, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। और अगला ऑप्शन आता है स्टैट्स, तो आज का इन्फॉर्मेशन देखने के लिए मिलता है, मतलब total number of steps, calories burn, standings और स्टेप्स, पूरा इन्फॉर्मेशन यहाँ पर स्टैट्स में देखने के लिए मिलता है। और अगला ऑप्शन आता है हार्ट रेट, तो इस ऑप्शन का इस्तेमाल करके हार्ट रेट को मेजर कर सकते हैं। और इसमें average heart rate, max heart rate, minimum heart rate, ये पूरा इन्फॉर्मेशन यहाँ पर देखने के लिए मिलता है। और अगला ऑप्शन आता है स्लीप, तो आज का स्लीप इन्फॉर्मेशन पूरा यहाँ पर देखने के लिए मिलता है। Sleep, fell asleep at, woke up at और स्लीप डेटा, ये पूरा इन्फॉर्मेशन यहाँ पर देखने के लिए मिलता है। और अगला ऑप्शन आता है ब्रीथिंग एक्सरसाइज, इस ऑप्शन का इस्तेमाल करके ब्रीथिंग एक्सरसाइज को प्रैक्टिस कर सकते हैं। और अगला ऑप्शन आता है कॉम्पास, तो इस वॉच में कॉम्पास भी अवेलेबल है। और अगला फीचर आकर एयर प्रेशर और एल्टीट्यूड को जान सकते हैं, ये काफ़ी अच्छा फीचर है करके कह सकते हैं। और अगला ऑप्शन आता है म्यूजिक कंट्रोल, इस ऑप्शन का इस्तेमाल करके फोन में प्ले होने वाले म्यूजिक को कंट्रोल कर सकते हैं। और अगला ऑप्शन आता है अलार्म, तो यहाँ से हम अलार्म को सेट कर सकते हैं। और अगला ऑप्शन आता है स्टॉप वॉच, और अगला ऑप्शन आता है टाइमर, तो टाइमर ऑप्शन भी अवेलेबल है। और अगला ऑप्शन आता है वेदर, तो वेदर इन्फॉर्मेशन को देख सकते हैं। और अगला ऑप्शन आता है नोटिफिकेशंस, और अगला ऑप्शन आता है फाइंड फोन, तो इस ऑप्शन का इस्तेमाल करके अपने फोन को फाइंड आउट कर सकते हैं। तो इस ऑप्शन सेलेक्ट करने पर अपने फ़ोन पर रिंगटोन एक आएगा, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं टॉप। और अगला ऑप्शन आता है टॉर्च लाइट, एक बार टैप करने पर टॉर्च लाइट ऑन हो जाता है, फिर से टैप करने पर टॉर्च लाइट ऑफ हो जाता है। अगला ऑप्शन आता है हेल्प, और अगला ऑप्शन आता है सेटिंग्स, तो सेम सेटिंग्स पे यहाँ पर ओपन हो जाता है। तो ये पूरे ऑप्शंस इस वॉच में देखने के लिए मिलते हैं। जैसे हम ऑलरेडी देख चुके थे इस वॉच को Setup करने के लिए Xiaomi Wear app का इस्तेमाल कर रहे थे, राइट। तो अब हम इस Xiaomi Wear app के फीचर्स के बारे में बात करते हैं। तो let's open Xiaomi Wear app.
तो ऐप को ओपन करते ही इसी तरह का एनिमेशन एक आ जाएगा। तो ऐप का होम स्क्रीन इसी तरह से दिखता है। यहाँ पर तीन टैब्स देखने के लिए मिलते हैं, स्टेटस, वर्कआउट्स एंड प्रोफाइल। तो स्टेटस टैब में यहाँ पर स्टेप्स इंफॉर्मेशन देखने के लिए मिलता है, नंबर ऑफ स्टेप्स और कैलोरीज इंफॉर्मेशन देखने के लिए मिलता है। ये इन्फॉर्मेशन जो है आज का इन्फॉर्मेशन है। तो इस स्टेप्स को सेलेक्ट करने पर डिटेल्स पेज में आ जाता है। यहाँ पर स्टेप्स डेटा को day wise, week wise, month wise देख सकते हैं। मंथ को सेलेक्ट करने पर पूरा मंथ का डेटा यहाँ पर देखने के लिए मिलता है और यहाँ से अलग मंथ को भी सेलेक्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल जून को सेलेक्ट करा तो जून मंथ डेटा पूरा यहाँ पर देखने के लिए मिलता है। अगर हम स्टेप्स डेटा की एक्यूरेसी के बारे में बात करेंगे तो 60 टू 70 परसेंट एक्यूरेट है करके कह सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर एक्चुअल नंबर ऑफ स्टेप्स से ज़्यादा नंबर ऑफ स्टेप्स दिखा रहा, मतलब यहाँ पर स्टेप्स काउंटिंग जो है प्रॉपर से नहीं हो रहा। तो यहाँ पर डेटा एक्यूरेसी उतना खास है करके तो नहीं कह सकते। तो यहाँ पर इंप्रूवमेंट आना जरूरी है। तो लेट्स गो बैक अगेन, यहाँ पर कैलोरीज को सेलेक्ट करते हैं। यहाँ पर भी again day wise, week wise, month wise information देखने के लिए मिलता है और यहाँ पर लेटेस्ट वर्कआउट इन्फॉर्मेशन देखने के लिए मिलता है। यहाँ पर वर्कआउट हिस्ट्री ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। इसको सेलेक्ट करने पर यहाँ पर जितने भी वर्कआउट्स हम ऑलरेडी कर चुके थे वो पूरा इन्फॉर्मेशन यहाँ पर देखने के लिए मिलता है और यहाँ पर लेटेस्ट वर्कआउट का समरी देखने के लिए मिलता है। तो यहाँ पर ऑलरेडी एक वर्कआउट अवेलेबल है, इसको सेलेक्ट कर लेते हैं। सेलेक्ट करने पर यहाँ पर उसका जीपीएस इन्फॉर्मेशन देखने के लिए मिलता है। तो ये वॉच जो है built in GPS plus glonass के साथ आता है, तो उसकी वजह से इसका जीपीएस डेटा जो है काफ़ी एक्यूरेट है करके कह सकते हैं। तो यहाँ पर जो भी जीपीएस डेटा दिखा रहा ये ऑलमोस्ट एक्यूरेट डेटा है करके कह सकते हैं। और उसके बाद में स्लीप रिलेटेड डेटा देखने के लिए मिलता है, इसको सेलेक्ट कर लेते हैं। लेकिन यहाँ पर भी day wise, month wise, week wise data देखने के लिए मिलता है। बाय डिफॉल्ट यहाँ पर आज का डेटा देखने के लिए मिलता है ग्राफिकल फॉर्मेट में। यहाँ पर bed time, wake up time information देखने के लिए मिलता है और यहाँ पर स्लीप डिस्ट्रीब्यूशन इंफॉर्मेशन देखने के लिए मिलता है। डीप स्लीप कितना है, लाइट स्लीप कितना है और एवेक कितना है, वो पूरा इन्फॉर्मेशन यहाँ पर देखने के लिए मिलता है। तो यहाँ पर स्लीप डेटा के बारे में बात करेंगे तो बेड टाइम और वोकअप टाइम एक्यूरेट से ही कैप्चर कर पा रहा, बट यहाँ पर स्लीप रिलेटेड इन्फॉर्मेशन जो है बहुत ही मिनिमम दिखा रहा है। मतलब यहाँ पर रेम स्लीप का इन्फॉर्मेशन नहीं दिखा रहा और ये वॉच नैप्स को कैप्चर नहीं कर रहा, मतलब डे टाइम स्लीप को कैप्चर नहीं कर रहा। मतलब यहाँ पर स्लीप डेटा जो है बेसिक इन्फॉर्मेशन देखने के लिए मिलता है। अगर आपको कंप्लीट स्लीप एनालिसिस चाहिए तो वो इन्फॉर्मेशन तो यहाँ पर देखने के लिए नहीं मिलता है। और अगला इन्फॉर्मेशन आता है हार्ट रेट। तो यहाँ पर हार्ट रेट रिलेटेड डेटा देखने के लिए मिलता है। तो यहाँ पर भी latest heart rate related information by default देखने के लिए मिलता है। अगेन यहाँ पर भी week wise, month wise data देखने के लिए मिलता है। तो इस वॉच का हार्ट रेट सेंसर जो है एक्यूरेट से ही काम कर रहा है। और यहाँ पर स्टैंडिंग इन्फॉर्मेशन भी देखने के लिए मिलता है। टोटल नंबर ऑफ स्टैंडिंग यहाँ पर देखने के लिए मिलता है। टाइम वाइज डेटा देखने के लिए मिलता है। यहाँ पर भी again week wise, month wise data देखने के लिए मिलता है। अगला टैब आता है वर्कआउट। यहाँ पर जाके देखेंगे तो यहाँ पर डिफरेंट वर्कआउट देखने के लिए मिलते हैं। जैसा मैं पहला कहा, ये वॉच जो है पूरे 11 वर्कआउट को सपोर्ट करता है। इनमें से जो भी वर्कआउट को करना चाह रहे हैं उस वर्कआउट को सेलेक्ट करके स्टार्ट बटन को प्रेस करना होगा। और फाइनल टैब आता है प्रोफाइल। तो यहाँ पर बैटरी परसेंटेज देखने के लिए मिलता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं बैटरी परसेंटेज आके 41% करके दिखा रहा है। तो ये वॉच जो है 230 मिलीएम्प्स बैटरी के साथ आता है। Xiaomi के हिसाब से इसका बैटरी लाइफ आके 10 दिन तक आना चाहिए, बट प्रैक्टिकली देखा गया तो इस वॉच का बैटरी लाइफ जो है 7 टू 8 डेज तक आ रहा था। यहाँ पर मैं इनकमिंग कॉल नोटिफिकेशंस को और एसएमएस नोटिफिकेशन को ऑन करने के बाद में ये बैटरी लाइफ देखने के लिए मिला था। तो बैटरी लाइफ काफ़ी अच्छा है करके कह सकते हैं। और यहाँ पर वॉच फेसेस ऑप्शन देखने के लिए मिलता है, तो लेट्स सेलेक्ट दिस. यहाँ पर दो टैब्स देखने के लिए मिलते हैं, लोकल टैब और ऑनलाइन टैब। यहाँ पर लोकल टैब में पूरे पांच वॉच फेसेस देखने के लिए मिलते हैं। तो बाय डिफ़ॉल्ट वॉच में पांच वॉच फेसेस को स्टोर कर सकते हैं, मतलब पांच वॉच फेसेस को डाउनलोड कर सकते हैं। अगर वॉच फेस को चेंज करना हो तो सिंपली यहाँ से जो वॉच फेस चाहिए उस वॉच फेस को सेलेक्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर मैं इस वॉच फेस को सेलेक्ट करा एंड देन अप्लाई, तो यहाँ पर वो अप्लाई हो गया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वॉच फेस अप्लाई हो गया। तो इसी तरह से हम ऐप को इस्तेमाल करके भी वॉच फेस को चेंज कर सकते हैं। और अगला टैब आता है ऑनलाइन। यहाँ पर काफ़ी सारे वॉच फेसेस देखने के लिए मिलते हैं। तो Xiaomi के हिसाब से मोर देन 200 वॉच फेसेस यहाँ पर अवेलेबल है। इनमें से जो वॉच फेस चाहिए उस वॉच फेस को सेलेक्ट करके अपने वॉच में डाउनलोड कर सकते हैं। तो यह था वॉच फेसेस के बारे में। और अगला ऑप्शन आता है ऐप नोटिफिकेशन, इसको सेलेक्ट कर लेते हैं। तो इस ऑप्शन को इस्तेमाल करके एप्लीकेशन रिलेटेड नोटिफिकेशंस को एनेबल कर सकते हैं। बाय डिफॉल्ट मैसेजेस के नोटिफिकेशन एनेबल होकर रहते हैं। अगेन लेट्स गो बैक, यहाँ पर इनकमिंग कॉल्स ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। तो यहाँ पर incoming calls by default enable होकर रहता है। और अगला ऑप्शन आता है silence unknown callers, by default disable होकर रहता है। इस ऑप्शन को एनेबल करने पर अननोन कॉलर से कॉल आया तो साइलेंट हो जाएगा। लेकिन अगला ऑप्शन आता है show contact information, by default enable होकर रहता है। जब भी इनकमिंग कॉल आता है कॉन्टैक्ट इन्फॉर्मेशन जो है वॉच पे डिस्प्ले होता है। इस वॉच का ब्लूटूथ कनेक्टिविटी ठीक से ही काम कर रहा करके कह सकते हैं। और इस वॉच में के नोटिफिकेशन पूरे ठीक से ही काम कर रहे हैं। इस वॉच में मैं एसएमएस नोटिफिकेशन और इनकमिंग कॉल नोटिफिकेशन के एनेबल करके टेस्ट करा था, पूरे नोटिफिकेशन ठीक से ही काम कर रहे थे। और अगला ऑप्शन आता है एडिशनल सेटिंग। यहाँ पर विजेट्स ऑप्शन देखने के लिए मिलता है। इस वॉच में जितने भी विजेट्स अवेलेबल है पूरे विजेट्स यहाँ पर देखने के लिए मिलते हैं। यहाँ से हम इन विजेट्स का ऑर्डर को चेंज कर सकते हैं। अगर कोई विजेट नहीं चाहिए तो उस विजेट को डिजेबल भी कर सकते हैं। तो ये पूरे ऑप्शन Xiaomi Wear application में देखने के लिए मिलते हैं। अगर हम इस एप्लीकेशन के बारे में बात करेंगे तो इस एप्लीकेशन में वॉच रिलेटेड सेटिंग्स बहुत ही कम देखने के लिए मिलते हैं। वॉच के रिलेटेड सेटिंग्स पूरे वॉच में ही दे दिया गया है। लाइक हार्ट रेट मॉनिटरिंग के रिलेटेड सेटिंग्स पूरे वॉच में ही अवेलेबल है और डीएनडी सेटिंग्स और अलार्म सेटिंग्स, इन पूरे सेटिंग्स को वॉच को इस्तेमाल करके ही चेंज करना होगा। बट ये पूरे सेटिंग्स के लिए वॉच को इस्तेमाल करना हो तो थोड़ा मुश्किल हो जाएगा क्योंकि वॉच का डिस्प्ले जो है काफ़ी छोटा है। तो ये पूरे ऑप्शंस ऐप में भी दे दिया गया तो अच्छा रहता था, क्योंकि ऐप को इस्तेमाल करके सेटिंग्स को चेंज करना काफ़ी आसान होता है मेरे हिसाब से। पता नहीं ये लोग ये सेटिंग्स पूरे वॉच में क्यों दिए। तो आपको क्या लगता है सेटिंग्स पूरे वॉच में देना बेटर होगा या ऐप में देना बेटर होगा, नीचे कमेंट सेक्शन में बता देना। तो ओवरऑल इस वॉच के बारे में बात करेंगे तो इस वॉच का डिस्प्ले अच्छा है, बिल्ड क्वालिटी अच्छा है और इस वॉच में का बिल्ट इन जीपीएस काफ़ी अच्छी तरह से काम कर रहा है और हार्ट रेट सेंसर भी ठीक से ही काम कर रहा। बट इस वॉच में जो है एसपीओ टू सेंसर देखने के लिए नहीं मिलता है। अगर हम आजकल सेम प्राइस रेंज में लॉन्च होने वाले स्मार्ट वॉचेस में देखेंगे तो एस पी ओ टू फंक्शनलिटी जो है कंपलसरी देखने के लिए मिलता है। पता नहीं ये लोग ये फंक्शनलिटी क्यों मिस करें। जैसे मैं पहला कहा, इस वॉच का डाटा एक्यूरेसी में काफ़ी इंप्रूवमेंट आना जरूरी है। तो finally three thousand nine hundred ninety nine rupees में इस वॉच को खरीद सकते हैं या नहीं। अगर हम सेम प्राइस रेंज में मिलने वाले दूसरे वॉचेस से कंपेयर करेंगे तो दूसरे वॉचेस में थोड़े ज़्यादा फंक्शनलिटीज देखने के लिए मिलते हैं। लाइक थोड़े वॉचेस मेटल बॉडी के साथ आते हैं और ऑलमोस्ट पूरे दूसरे वॉचेस में S P O two sensor देखने के लिए मिलता है। थोड़े वॉचेस में स्ट्रेस मॉनिटरिंग भी अवेलेबल है और थोड़े वॉचेस में ब्लूटूथ कॉलिंग फैसिलिटी भी अवेलेबल है। तो ये दाम में इस वॉच को खरीदने से पहले सेम प्राइस रेंज में मिलने वाले दूसरे वॉचेस को कंसिडर करके कंपेयर करना बेटर है। तो आपको क्या लगता है तीन हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये में इस वॉच को खरीद सकते हैं यानी नीचे कमेंट सेक्शन में बता देना। तो बस ये था redmi smart watch के बारे में। अगर आपको कुछ भी सवाल हो तो नीचे कमेंट सेक्शन में बता देना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और इसी तरह के इंटरेस्टिंग टेक्निकल वीडियोस का हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। चलिए मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.